यूपी बोर्ड की व्यूहरचना का पहला इम्तिहान 27 फरवरी को है। हाई स्कूल गणित के पेपर में 8000 से अधिक परीक्षा केंद्रों पर 29 लाख परीक्षार्थी सम्मिलित होने जा रहे हैं। गणित का महत्वपूर्ण पेपर होने के कारण नकल माफियाओं के सक्रिय रहने की आशंका है। हालाँकि बोर्ड के अफसर पूरी परीक्षा व्यवस्था में किसी प्रकार की कोताही नहीं बरत रहे, लेकिन उनका विशेष जोर गणित की परीक्षा सकुशल संपन्न कराने पर है। सोमवार को बोर्ड मुख्यालय से एक बार फिर प्रदेश भर के जिला विद्यालय निरीक्षकों को खास सतर्कता बरतने के निर्देश दिए गए हैं। स्ट्रांग रूम पर नजर रखने के साथ साथ जिलों के उन केंद्रों पर भी नकेल कसने को कहा गया है जहां गड़बड़ी की आशंका दिख रही हो। बोर्ड सचिव दिव्यकांत शुक्ला ने परीक्षा की शुचिता को हर हाल में बनाए रखने का दिशा निर्देश जारी किया है। गणित के पेपर में पुलिस का हर तंत्र सक्रिय रहेगा। एसटीएफ ने भी परीक्षा को नकल विहीन कराने की कवायद की है। शासन भी अपने स्तर पर पूरी परीक्षा की मॉनिटरिंग कर रहा है। संवेदनशील जिलों प्रयागराज, कौशाम्बी, देवरिया, बलिया, अलीगढ़, मथुरा के परीक्षा केंद्रों को खास निगरानी में रखा गया है। मंगलवार यानी 27 फरवरी को प्रथम पाली में हाई स्कूल गणित का पेपर है। द्वितीय पाली इंटर में गृह विज्ञान का है। प्रथम पाली की परीक्षा को नकल विहीन एवं शुचितापूर्ण तरीके से कराने के लिए आज अफसर अपनी रणनीति को अपडेट करने में लगे रहे। गूगल मीट एवं मोबाइल के माध्यम से बोर्ड सचिव ने सभी जिलों को दिशा निर्देश जारी किया। गौरतलब है कि अब तक प्रदेश भर में जिला विद्यालय निरीक्षकों ने कई टीम गठित करके अपने यहां के संवेदनशील परीक्षा की जांच पड़ताल की है। प्रदेश भर में कुल 8,265 परीक्षा केंद्रों में हाई स्कूल के कुल उनतीस लाख सैंतालीस हजार तीन सौ ग्यारह परीक्षार्थी पंजीकृत हैं।
माता पिता से बात करना
गणित की परीक्षा पहली पाली में होगी। बोर्ड सचिव ने बताया कि परीक्षा को सकुशल संपन्न कराने के लिए सभी तैयारी पहले से ही है। प्रदेश के सभी शिक्षाधिकारियों से लगातार संपर्क कर वहां की परीक्षा की तैयारी की जानकारी ली जा चुकी है। पुलिस के अफसरों का भी सहयोग लिया गया है। गणित का पेपर सकुशल संपन्न कराने के लिए प्रदेश भर गठित सभी 416 सचल दल मंगलवार को सक्रिय रहेंगे। 75 राज्य स्तरीय पर्यवेक्षक भी एक्टिव रहेंगे। बोर्ड सचिव दिव्यकांत शुक्ला ने बताया कि परीक्षा केंद्रों के निरीक्षण के लिए बारह सौ सत्तानवे सेक्टर मजिस्ट्रेट एवं 430 जोनल मजिस्ट्रेट नियुक्त किए गए हैं। कमांड रूम से भी परीक्षा केंद्र की निगरानी की जाएगी। सभी क्षेत्रीय कार्यालयों से भी मॉनिटरिंग होगी।